Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लोकल से जुड़ी एक बहुत ही बड़ी अपडेट के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, दो दिन के बाद आपको मिलेगा एक पास। जी हाँ, तो कौन सा है ये पास और किन लोगों को सिर्फ दिया जा रहा है पास, इसकी वजह क्या है, इन तमाम चीज़ों को जानेंगे एक एक करके विस्तार से इस वीडियो के अंदर। वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो स्मार्ट नौकरी चैनल को लाल वाला बटन दबा के सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम आपको बता दें, एक जनवरी से लेकर आठ जनवरी के मध्य सरकार के द्वारा आश्वासन दिया गया था आम जनता को कि लोकल ट्रेनें शुरू कर दी जाएंगी। कुछ लोगों के लिए लोकल ट्रेनों में राहत मिल रही है, जी हाँ, सबको नहीं मिल रही है, लेकिन काफ़ी लोगों को डाउट है कि क्या अभी तक आम जनता को सफ़र करने की अनुमति नहीं है। जी ऐसा बिल्कुल नहीं है, थोड़े थोड़े लोगों को दिया जा रहा है, लेकिन ये है कि स्पेसिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण के साथ। तो यहाँ पर एक अच्छी चीज़ आपके लिए आई है कि दो दिन के बाद जो नौकरी पेशा वाले हैं, अब नौकरी पेशा वाले कौन से लोग होंगे, सबसे पहले आप ये जान लीजिए। जी हाँ, नौकरी पेशे का मतलब होता है जो काम करते हैं किसी कंपनी में, किसी ठेकेदार के यहाँ काम करते हैं, इस तमाम के जितने भी लोग हैं ये एक नौकरी पेशा लोग होते हैं। उद्योग धंधा अलग होता है, आपका सेल्फ बिजनेस अलग होता है, आपका कुछ का बिजनेस जो होता है वो चीज़ अलग होती है। तो यहाँ नौकरी पेशा यानी किसी के यहाँ पे नौकरी करने वाले जो लोग हैं, यानी आपके पास आपकी कंपनी का एक प्रमाण पत्र तो होगा जिसे हम आईडी कार्ड कहते हैं। जी हाँ, आपकी कंपनी का आईडी कार्ड होगा जिससे आपको जो है पास दिया जाएगा। पास क्या दिया जाएगा, पास में ये होगा कि आप कहाँ से ट्रेन पकड़ेंगे और कहाँ पर आप उतरेंगे और आपका समय सीमा, यानी अगर आपका मॉर्निंग सेशन है तो आपको मॉर्निंग सेशन का पास दिया जाएगा कि आपको मॉर्निंग में इतने बजे कितने बीच आपको यहाँ से यात्रा करनी है। जैसे हम टिकट खरीदते हैं लोकल का तो उसमें लिखा होता है यात्रा एक घंटे के अंदर शुरू करें, यानी एक घंटे के अंदर आपको यात्रा करनी होती है। तो उसी प्रकार आपको जो पास दिया जाएगा वो उसी टाइम पीरियड के अंदर ही काम करेगा। उसके अलावा अगर आप उस पास के साथ पकड़े जाते हैं तो आपके ऑफकोर्स आपके ऊपर फाइन लगेगा, जुर्माना लगेगा, क्योंकि कोविड के समय नियमों का उल्लंघन करने पर काफ़ी ज़्यादा सख्त है इस समय, चाहे रेलवे हो, चाहे जीआरपी पुलिस हो, चाहे सरकार हो। तो यहाँ पर आपको इस तमाम चीज़ों को ध्यान देना होगा। पासेस में ये मिलेगा आपको कि आप जो है आप नौकरी पेशा वाले हैं, जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप चलिए नाला सोपारा या विरार से आप ट्रेन पकड़ते हैं, वहाँ से काम करते हैं और आप अंधेरी एमआईडीसी में काम करते हैं, तो वहाँ से आपको क्या होगा कि आपको जो है विरार से अगर हैं तो आप विरार से आपको पास दिया जाएगा अंधेरी तक के लिए, और अंधेरी से ही आपका पास होगा विरार के लिए, यानी आप एक्स्ट्रा नहीं घूम पाएंगे। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है, क्योंकि अभी जब तक कोरोना का जो खतरा है, जब तक पूरी तरह से वैक्सीन जारी होके लोगों को लगना नहीं शुरू हो जाती, तब तक तो इतना सारा जो है आपको एहतियात बरतना ही होगा, क्योंकि सरकार ने कहा है कि जब तक वैक्सीन आ गई है, जब तक इसकी लगेंगे नहीं, तब तक कोई ढिलाई नहीं की जाएगी। तो यहाँ पर आपके लिए ये चीज़ें बहुत ही मायने रखती है कि आप जहाँ से सफ़र करेंगे और जहाँ उतरेंगे सिर्फ उसी के अंदर आपको जो है पास दिया जाएगा, आपको एक्स्ट्रा पास नहीं दिया जाएगा कि आप चर्चगेट तक घूम गए, जुहू चौपाटी घूमने चाहिए, मतलब आपको फिरने घूमने फिरने के लिए पास नहीं दिया जाएगा। अब बात करते हैं, कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको जैसे कि कुछ इलाज वगैरह के लिए जाना होता है, मेडिकल इमरजेंसी जिसे कहते हैं, कुछ लोगों के लिए होता है, काफ़ी दिक्कत होता है। जो पनवेल साइड से आते हैं, कल्याण से आते हैं, विरार से भी आते हैं, जो चर्चगेट साइड आते हैं, नायर हॉस्पिटल की तरफ आते हैं, बॉम्बे हॉस्पिटल की तरफ आते हैं, तो इन तमाम लोगों को काफ़ी दिक्कत होती है क्योंकि लंबा जो है रास्ता है और ये लोकल से बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाता है। इसलिए अब इनके लिए भी जो है सरकार विचार कर रही है और आने वाले समय में आने की दो से तीन दिनों के भीतर इनके लिए भी जो है पास होगा, ताकि जो मेडिकल इमरजेंसी वाले लोग हैं उन्हें भी सफ़र करने की अनुमति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़्यादा कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you so much.